Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching. Last time हम स्पीयरमैन की थ्योरी पढ़ रहे थे, तो उसमें हमने डिस्कस किया था कि स्पीयरमैन ने बोला था कि एक जनरल फैक्टर होता है और एक स्पेसिफिक फैक्टर होता है। और जनरल फैक्टर का मतलब हमारी जितनी भी अलग-अलग एबिलिटीज़ होती हैं उन सब में कुछ ना कुछ जनरल होता है जिन, जिनको इन्होंने नाम दे दिया था जी, और वो बहुत ज़रूरी है होना हमारे अंदर ताकि हम बाकी सारी स्पेसिफिक एबिलिटीज़ में अच्छा परफॉर्म कर सकें। तो इन्होंने जनरल फैक्टर के ऊपर, जी फैक्टर के ऊपर ज़्यादा फोकस किया था। और हमने ये भी पढ़ा था कि इन्होंने फैक्टर एनालिसिस का यूज़ किया था सबसे बेटर तरीके से, जिसके बाद उसी चीज़ का यूज़ करके बाकी थ्योरीज भी बनी थी। तो इन्होंने एक, एक तरीके से प्रोटोटाइप सेट कर दिया था कि किस तरीके से फैक्टर एनालिसिस का यूज़ करके हम इंटेलिजेंस के ऊपर थ्योरीज बना सकते हैं। फिर उसके बाद आ, इसके क्रिटिकल अप्रेजल हम पढ़ रहे हैं, तो उसमें सबसे पहले हमने थॉर्नडाइक की थ्योरी में पढ़ा था कि थॉर्नडाइक ने बोला था कि जो जनरल फैक्टर की बात कर रहे हैं, ये जनरल फैक्टर मेंटल एबिलिटीज़ में नहीं होता है, ये जनरल फैक्टर वो टेस्ट पेपर जो हम यूज़ करते हैं, जो टेस्ट हम यूज़ करते हैं उनमें होता है। तो इन्होंने थोड़ा सा कॉन्ट्रडिक्ट किया था जनरल फैक्टर वाली बात को। उसके बाद नेक्स्ट आती है थॉम्सन की थ्योरी। थॉम्सन की थ्योरी में भी एक ये बात जो बोल रहे हैं, एक तो ये कह रहे हैं कि जनरल फैक्टर जो है वो थोड़ा सा डिपेंडेंट नहीं है। जैसे कि स्पीयरमैन की थ्योरी में हमें दिख रहा था कि वो एक दूसरे के साथ इंटरडिपेंडेंट है, यहाँ पे वो इंटरडिपेंडेंट वाली बात को मना कर रहे हैं थॉम्सन। थॉम्सन ये कह रहे हैं कि he argued that the inter correlation between test are actually the result of common samplings of independent factors. तो ये बोल रहे हैं कि कॉमन सैम्पलिंग्स हैं। सैम्पलिंग का मतलब ये हुआ कि जैसे आ, आप सपोज कोई एक पर्टिकुलर किसी का इंटेलिजेंस टेस्ट ले रहे हो और उसमें आपने कुछ ऐसे क्वेश्चंस डाले हुए हैं जो उसकी अलग-अलग हर तरह की एबिलिटीज़ को चेक करने के लिए है। अब जैसे अगर उसकी वर्बल एबिलिटी चेक करनी है तो आपने उसके लिए दो तीन क्वेश्चंस अपने टेस्ट में डाले हुए हैं। फिर अगर मैथमेटिकल एबिलिटी टेस्ट करनी है तो तीन चार क्वेश्चंस उसके डाले हुए हैं। तो उसको ये बोल रहे हैं सैम्पलिंग। तो ये कह रहे हैं कि जो भी हम टेस्ट बनाते हैं, जो भी टेस्ट पेपर होते हैं, चाहे वो आपके एंट्रेंस टेस्ट होते हैं या कोई भी टेस्ट होते हैं, उनमें आपकी हर एक एबिलिटी से लेके कुछ कुछ क्वेश्चन डाल दिए जाते हैं और वो जो चार पांच क्वेश्चंस होते हैं उन्हीं के बेस पे आपकी उस एबिलिटी को जज किया जाता है। अब जैसे आपके क्वेश्चन पेपर में या आपके एंट्रेंस एग्जाम में अगर पांच क्वेश्चन English के आ रहे हैं, पांच क्वेश्चंस आपके रीजनिंग के आ रहे हैं, पांच क्वेश्चन मैथ के आ रहे हैं, पांच आपके हिंदी के आ रहे हैं, इस टाइप से अगर क्वेश्चंस हैं, इसका मतलब वो सैंपल क्वेश्चंस के थ्रू आपकी पूरी एबिलिटी को जज कर रहे हैं कि आपकी पूरी एबिलिटी उस लैंग्वेज में कैसी है, आपकी रीजनिंग की पूरी एबिलिटी कैसी है। तो वो पांच पांच क्वेश्चंस के थ्रू आपकी पूरी एबिलिटी को जज करना चाहते हैं।
तो इसी को इन्होंने वर्ड दिया है सैम्पलिंग। जैसे सैंपल होता है, सैंपल में क्या होता है कि आप पूरी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए कुछ लोगों के ऊपर टेस्टिंग करते हो। अब यहाँ ये कह रहे हैं जो हम क्वेश्चंस उसमें डालते हैं टेस्ट में या जो भी हम उसमें पूछते हैं वो भी एक तरह की सैम्पलिंग है। और वो सैम्पलिंग किस चीज़ की की जाती है, हमारी मेंटल एबिलिटीज़ की सैम्पलिंग करी जाती है और उसके थ्रू हम पूरी एक एबिलिटी को जज कर सकते हैं किसी भी पर्सन की। और ये भी कहते हैं साथ में कि ये इंटर इंडिपेंडेंट है सैम्पल्स जो हैं, मतलब जो हमारी अलग-अलग एबिलिटीज़ हैं, हमारी वर्बल एबिलिटीज़ हो गई या हमारी मैथमेटिकल एबिलिटीज़ हो गई या रीजनिंग एबिलिटीज़ हो गई, ये एक दूसरे के साथ कनेक्टेड नहीं है, ये इंडिपेंडेंट है सारी। तो ये इंडिपेंडेंट होने पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, जबकि स्पीयरमैन इनको आपस में इस तरीके से डिपेंडेंट बोलते थे और उन्हें बोलते थे कि बीच में एक कॉमन चीज़ आएगी जिसको जी फैक्टर बोलते हैं। तो उस चीज़ को यहाँ पे इन्होंने रिजेक्ट कर दिया। As such, if the test incorporate many of these independent factors in common, तो बोलते हैं टेस्ट के अंदर हम यही सारे इंडिपेंडेंट फैक्टर्स डालते हैं। The test are all measuring some of the factors, they are they, they will be highly intercorrelated and it will appear that they are measuring one general G factor. तो ये कह रहे हैं कि जो टेस्ट है ना उनमें हम ये सारी फैक्टर्स को जज करने के लिए क्वेश्चन डाल देते हैं और वो क्वेश्चन जो है इन्हीं फैक्टर्स को जज करते हैं जो आपस में इंडिपेंडेंट है। लेकिन अगर सपोज आपकी वर्बल वाले क्वेश्चन जितने भी होंगे, मतलब आपके टेस्ट में जैसे मैंने बोला कि पाँच छह हिस्सों में डिवाइडेड है, एक आपका हिस्सा होगा जिसमें वर्बल रीजनिंग, वर्बल एबिलिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, उसमें आपके चार पांच क्वेश्चंस होंगे अलग-अलग वर्बल एबिलिटी को लेके। फिर आपका एक पार्ट होगा जिसमें रीजनिंग को लेके क्वेश्चंस हैं, तो उसमें से चार पांच क्वेश्चंस होंगे रीजनिंग को लेके। तो ये कह रहे हैं जो वर्बल वाला पार्ट है जैसे उसमें जो क्वेश्चंस हैं वो इंटर कोरिलेटेड है आपस में। बेशक ये रीजनिंग और वर्बल एबिलिटीज आपस में कोई इनका रिलेशन नहीं है, लेकिन जो एक पर्टिकुलर सैंपल के अंदर है, वर्बल के अंदर है, वो आपस में इंटर कोरिलेटेड है। ऐसे ही रीजनिंग के अंदर जो क्वेश्चंस है वो आपस में इंटर कोरिलेटेड है। तो इस चीज की बात कर रहे हैं कि जो उसमें फैक्टर्स हम कर रहे हैं अलग-अलग मेजर्स, वो आपस में इंटर कोरिलेटेड है, तो उनके बीच में आपस में जनरल फैक्टर हो सकता है। मतलब हम ये नहीं कह सकते कि वर्बल में, रीजनिंग में, मैथमेटिकल में, उन सब में कोई जनरल फैक्टर है, पर हम ये कह सकते हैं कि मैथमेटिकल के अंदर जो बाकी कंपोनेंट है उसमें एक जनरल फैक्टर आ सकता है। तो यहाँ पे ये इस बारे में बात कर रहे हैं। Thomson has accordingly proposed a sampling theory which maintains that every test samples a certain range of elementary abilities. इन एबिलिटीज को इन्होंने ना एलिमेंट्री एबिलिटीज बोला है, जो मैं आपको मैथमेटिकल और वर्बल की बात कर रही हूँ या रीजनिंग एबिलिटीज की बात कर रही हूँ या लैंग्वेज की बात कर रही हूँ, उनको इन्होंने एलिमेंट्री एबिलिटीज बोला है। और ये कह रहे हैं कि कुछ ऐसे टेस्ट होते हैं जिसमें हम बहुत वाइड रेंज में चेक करते हैं इन सब चीज़ों को, अब जैसे वर्बल रीजन वर्बल एबिलिटीज़ की बात ले लो, जहाँ पे आपकी वो वाइड रेंज में चेक करेंगे तो वहाँ पे उससे रिलेटेड आपको एसेज लिखने के लिए आएंगे, या ऐसे बहुत सारे बड़े-बड़े क्वेश्चंस होंगे जिसमें आपकी बहुत ज़्यादा वर्बल एबिलिटी चेक करी जाएगी, लैंग्वेज एबिलिटी। और अगर नैरो है, नैरो रेंज के हैं तो छोटे-छोटे क्वेश्चंस होंगे जिससे ज़्यादा से छोटे-छोटे ग्रामर क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो इस टाइप से कह रहे हैं कि एक पर्टिकुलर टेस्ट के अंदर भी हम पे डिपेंड करता है कि हम उस एबिलिटी को वाइड रेंज में चेक करना चाहते हैं कि नैरो रेंज में। So the degree of correlation between any two test depend upon the number of units of abilities they have in common. तो इस तरीके से टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि हम उसमें कौन सी एबिलिटीज को चेक करना चाहते हैं। So, uh, Thomson, uh, according to Thomson, abilities combine in such a way that their correlation approach Spearman hierarchical order. Thomson believed that in a general ability like Spearman G, but according to whom it was not a basic entity, it was rather a constant combination of ele-, ability elements. तो यहाँ पे क्या फ़र्क है स्पीयरमैन की थ्योरी और, अ, थॉमसन की थ्योरी में? स्पीयरमैन के अकॉर्डिंग हमारी जितनी भी एबिलिटीज़ हैं, जैसे अगर हमारी लैंग्वेज एबिलिटी हो गई या हमारी मैथमेटिकल स्किल्स हो गए या हमारे रीजनिंग स्किल्स हो गए या और कोई चीज़ हो गई, स्पीयरमैन के अकॉर्डिंग उन सब में एक जी फैक्टर होना ज़रूरी है, कॉमन फैक्टर सब में होना ज़रूरी है, जिसकी वजह से हम वो सारे काम कर पाते हैं। थॉमसन के अकॉर्डिंग ये सारे अलग-अलग हैं, इनका आपस में कुछ भी कॉमन होना ज़रूरी नहीं है। लैंग्वेज एबिलिटी अलग है, रीजनिंग अलग है, मैथमेटिकल अलग है, और इनके अंदर जो फैक्टर्स हैं लैंग्वेज के अंदर वो आपस में इंटर कोरिलेटेड है। तो थॉमसन इस तरीके से बोलते हैं और ये बोल रहे हैं हम जो भी क्वेश्चन टेस्ट में पूछते हैं वो इन्हीं एबिलिटीज को चेक करने के लिए होते हैं। तो this is the basic difference, और यही, अ, थोड़ा सा, अ, क्रिटिकल, क्रिट, वो है, क्रिटिक है इस चीज़ का, स्पीयरमैन की थ्योरी का। फिर आते हैं थर्स्टन की थ्योरी पे। Thurstone offer a new factor model in the nineteen thirties. तो नाइनटीन थर्टीज में इन्होंने नया एक फैक्टर मॉडल ऑफर किया था using improve techniques of statistical analysis. तो इन्होंने भी अगेन स्टैटिस्टिकल एनालिसिस को थोड़ा और इम्प्रूव करके उसको यूज़ किया था to come vastly different conclusions from Spearman. Thurstone generalized Spearman's methods and formulas, translated them into matrix algebra and carried out large scale studies using as many as 57 tests on one group of subjects. तो थर्स्टन ने क्या किया था, दोबारा से टेस्टिंग की थी, बहुत सारी, अ, 57 टेस्ट लिए थे एक पर्टिकुलर ग्रुप के ऊपर।
On the basis of these studies, he concluded that instead of Spearman G factor, seven primary abilities fit the data much better. अब इन्होंने क्या बोला कि जी फैक्टर की जगह पे, जी फैक्टर कुछ नहीं है, उसकी जगह पे सेवन प्राइमरी एबिलिटीज होती हैं सबके अंदर। ये थर्स्टन की थ्योरी थी सेवन प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज की। और वो कौन सी सेवन प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज थी वो यहाँ पे मेंशन नहीं किया है, मैं आपको वैसे बता देती हूँ। तो उसमें थी जैसे कि वर्बल कॉम्प्रीहेंशन की इन्होंने बात की थी, वर्ड फ्लुएंसी की बात की थी, जो लोग वर्ड्स का फ्लुएंटली यूज कर लेते हैं डिफरेंट वोकेबलरी का, नंबर फैसिलिटी की बात की थी, नंबर्स का जो uh, वो होता है मैथमेटिकल, स्पेशियल विजुअलाइजेशन की बात की थी जिसको हम स्पेशियल इंटेलिजेंस कहते हैं, थ्री डी इमेजेस को इमेजिन कर पाना, कॉग्निटिव मैप्स बना पाना, मेमोरी के बारे में बात की थी इन्होंने, फिर परसेप्चुअल स्पीड के बारे में बात की थी। परसेप्चुअल स्पीड मतलब जैसे आप कोई चीज़ समझने की कोशिश कर रहे हो तो आप उसको कितना जल्दी समझ पा रहे हो, पर कितनी जल्दी परसीव कर पा रहे हो, परसेप्चुअल और रीजनिंग के बारे में बात की थी। तो ये उन्होंने सेवन प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज बोली थी कि जी फैक्टर नहीं है, उल्टा सात चीज़ों में डिवाइडेड है हमारी इंटेलिजेंस। तो ये थी, this is called Thurstone's seven primary mental abilities, इनको बोलते हैं seven primary mental abilities. So Thurstone later on recognized the force of these points and incorporated them in his substitute. जो बाद में इन्होंने फिर थ्योरी बनाई थी अपनी, जिसको हम theory of primary mental abilities बोलते हैं, तो वहाँ पे उन्होंने फिर इसी थ्योरी के बारे में आगे और एक्सप्लेनेशन दी है थर्स्टन ने। सो, अब इसमें ना आइजेंक ने कुछ चीज़ें बोली थी गलत थी इनके जो इन्होंने टेस्ट लिया था। एक चीज़ बोल रहे थे आइजेंक के जो थर्स्टन ने टेस्ट लिया था वो सिर्फ स्टूडेंट्स का लिया था, उसमें इन्होंने एडल्ट्स को इंक्लूड नहीं किया था, तो ये इनका जो सैंपल था वो बहुत ही छोटा था। एक रैंडम सैम्पलिंग करी थी लेकिन उसमें सिर्फ स्टूडेंट्स ही थे, एडल्ट्स वगैरह एज ग्रुप्स नहीं थे अलग अलग। दूसरी चीज़ ये कह रहे हैं कि जैसे कि स्पीयरमैन चाहते थे कि जब भी हम कोई टेस्ट लें उसमें ज़्यादा सिमिलैरिटी नहीं होनी चाहिए क्वेश्चंस की, अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस होने चाहिए ताकि अलग अलग एबिलिटीज़ को देख सकें। लेकिन जो थर्स्टन ने टेस्ट लिए थे वो बहुत ज़्यादा सिमिलर टेस्ट थे, उनमें सिमिलैरिटी बहुत ज़्यादा थी, ऑफन ऑलमोस्ट आइडेंटिकल थे। तो इसलिए यहाँ पे आइजेंक बोलते हैं कि ये इनकी जो फाइंडिंग है उससे ये स्पेयरमैन के हाइपोथेसिस को रिजेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो मतलब जितना भी क्रिटिकली अप्रे-, अप्रेजल हुआ था इसका, जितना भी क्रिटिकली देखा गया, लेकिन स्पीयरमैन की थ्योरी को बहुत ज़्यादा तब भी जो है वो रिकॉग्निशन मिलती रही थी। तो ये आपके आगे ये क्वेश्चंस हैं इससे रिलेटेड।
फिर हम चलते हैं दास, नेगलेरी एंड कर्बी की पास थ्योरी पे। और जैसे यहाँ पे बताया हुआ है कि जो स्पीयरमैन, थॉर्नडाइक, थॉम्पसन और थर्स्टन, ये चार हमने देखी हैं theories, and the other ones are based on isolating factors after administering several intelligence test over a large sample. कि इन सब की जो थ्योरी थी वो एक्चुअली आइसोलेटिंग फैक्टर्स मतलब अलग-अलग मेंटल एबिलिटीज़ की बात करती है। तो यहाँ पे इन्होंने बहुत सारे अलग-अलग टाइप के टेस्ट लिए थे लोगों के ऊपर और बहुत सारी अलग-अलग टाइप्स की, अ, वो बताई थी। कोई बोल रहा था जैसे स्पीयरमैन ने बोला स्पेसिफिक अलग होती है, जनरल अलग, अलग होती है, और थर्स्टन ने बोला कि सेवन होती हैं। तो इस तरीके से ये अलग-अलग फैक्टर्स की बात करते हैं। Now they did not take into account how an input, example a test item, is received and processed and how a cognitive recognition reorganization take place prior to giving a response. अब इनकी थ्योरी में कमी क्या थी, इन्होंने इस चीज़ को नहीं ध्यान दिया कि जब आप किसी को टेस्ट आइटम देते हो, टेस्ट देते हो किसी को करने के लिए, तो वो किस तरीके से उसको परसीव करता है, उसको कैसे अपने माइंड में उसको प्रोसेस करता है, कैसे कॉग्निटिव, अ, रीऑर्गेनाइजेशन होती है कॉग्निटिव इंफॉर्मेशन की। मतलब कोई अगर रिस्पॉन्स देता है किसी टेस्ट का, तो रिस्पॉन्स देने से पहले क्या-क्या चीज़ें होती हैं वो क्यों नहीं देखी गई, सिर्फ रिस्पॉन्स देने के बाद के बारे में क्यों बात हो रही है। क्योंकि इंटेलिजेंस तो पहले की भी जो जितने प्रोसेस होंगे, तैयारी करने वाले प्रोसेस, अपने आप को रेडी करने वाले प्रोसेस, तो वो सब भी तो उसी इंटेलिजेंस में आना चाहिए। लेकिन यहाँ पे जो हमने ऊपर थ्योरीज पढ़ी, ये सारी रिस्पॉन्स देने के बाद एनालाइज कर रही है इंटेलिजेंस को। रिस्पॉन्स देने से पहले कोई भी एनालाइज नहीं कर रहा है कि किस तरीके से वो इंफॉर्मेशन हमने प्रोसेस करी है, हमने कैसे उस क्वेश्चन को समझा, कैसे अपने आप को तैयार किया उस क्वेश्चन, अ, उसका आंसर देने के लिए, उन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं दिया जा रहा है। तो यहाँ पे जब ये पास थ्योरी आई थी दास, नेगलेरी और कर्बी की 1994 में, इनकी थ्योरी थी, अ, मल्टी डायमेंशनल व्यू था इनकी थ्योरी का, and they borrowed from the contemporary research in neuropsychology, information processing and human cognition. इनकी थ्योरी में एक तो न्यूरोसाइकोलॉजी के बारे में बात की हुई है कि वो किस तरीके से इंफॉर्मेशन जो है हम परसीव करते हैं, कैसे हम स्टिमुलाई को रिकॉग्नाइज करते हैं। फिर इसमें इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग के बारे में बात की है कि एक बार हम जैसे अपनी इंफॉर्मेशन को अंदर, एक बार जैसे आपने क्वेश्चन पढ़ा, फिर आप उसको कैसे प्रोसेस करोगे अपने माइंड में, इंफॉर्मेशन को कैसे प्रोसेस करोगे। फिर ह्यूमन कॉग्निशन के बारे में कि हम किस तरीके से अपने आप को तैयार करते हैं मेंटली इंटेलिजेंस टेस्ट देने के लिए, तो वो सारे प्रोसेसेस भी इसमें आ जाते हैं। तो ये इनका पास थ्योरी का ये है diagram. The theory has four components. Planning, PASS है पी ए डबल एस, तो उसमें आपका पी से प्लानिंग, ए से attention arousal, attention, and then S से साइमल्टेनियस एंड एस से successive, P A double S processing system. तो यहाँ पे ये आपको डायग्राम नजर आ रहा होगा इसका, ये है पास थ्योरी का, जिसमें यहाँ इनपुट है सीरियल कंकरेंट और आउटपुट भी है सीरियल कंकरेंट। उसके बाद इनपुट आउटपुट के बाद ये ब्रेन स्टेम है जहाँ पे अराउजल और अटेंशन हो रहा है, मेमोरी, कंसेप्चुअल, परसेप्चुअल, और फिर यहाँ पे प्लानिंग चल रही है इस वाले पर्टिकुलर पार्ट में, फ्रंटल साइड पे ब्रेन के। एंड देन मतलब इन्होंने देखो न्यूरो Psychology का यूज कैसे किया, इन्होंने अलग अलग ब्रेन के पार्ट्स की बात करी हुई है। ये ब्रेन स्टेम की बात कर रहे हैं जिसको मेडुला ऑब्लोंगेटा बोलते हैं, ये फ्रंटल लोब की बात कर रहे हैं जहाँ पे हमारे कॉग्निटिव फंक्शंस होते हैं, और ये यहाँ पे ऑसिपिटल, पेराइटल और टेम्पोरल लोब की बात कर रहे हैं। तो ये तो हो गया न्यूरो Psychology. उसके बाद ये इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग की बात कर रहे हैं, किस तरीके से इंफॉर्मेशन एंटर कर रही है, किस तरीके से प्रोसेसिंग हो रही है, तो ये इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग सिस्टम भी यूज हो गया। और उसके बाद इन्होंने पूरे कॉग्निशन की बात करी हुई है कि मेमोरी कैसे यूज होती है, परसेप्शन कैसे यूज होती है, तो इसमें इन्होंने इन तीनों चीज़ों को इंक्लूड किया हुआ है। तो अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊं तो इनकी थ्योरी का मतलब ये है कि जैसे ही हमें कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है हम अटेंटिव हो जाते हैं। जैसे आपको क्लास में टेस्ट मिला, आप एकदम से अराउज हो जाते हो, अटेंटिव हो जाते हो, आपकी मेमोरी, आपके कॉन्सेप्ट, आपकी परसेप्शन, सारी चीज़ें काम करने लगती हैं। उसके बाद आप उसकी प्लानिंग करना शुरू कर देते हो, किस तरीके से आंसर लिखना है, किस तरीके से। उससे पहले भी जैसे एग्जाम का आपको पता चलता है तो आप अटेंटिव हो जाते हो क्लास में, आप सोचने लग जाते हो कैसे पढ़ेंगे, प्लानिंग करने लग जाते हो अपने माइंड में, तो वो सारी प्लानिंग होने लग जाती है। तो यहाँ पे अराउजल होती है, जैसे ही हमें कुछ पता चलता है फिर हम प्लान करना शुरू कर देते हैं। प्लानिंग में भी हमारे ये कॉग्निटिव प्रोसेसेस यूज होते हैं और जिसमें हमारा फ्रंटल लोब इन्वॉल्व होता है। उसके बाद प्लानिंग के बाद साइमल्टेनियस एंड सक्सेसिव क्या होता है, ये इंफॉर्मेशन हमें जो रिसीव होती है वो साइमल्टेनियसली और सक्सेसिवली होती है। कुछ इंफॉर्मेशन साइमल्टेनियस होती है, मतलब कुछ चीज़ें हमें साथ साथ लेके करनी होती है और कुछ स्टेप बाय स्टेप करनी होती है। तो ये सिंपली है कि वो बात बता रहे हैं कि जो हमारी इंटेलिजेंस है हमें एक तो तैयार करती है आगे चीज़ों को हैंडल करने के लिए, प्लानिंग करने में हेल्प करती है, प्लस सारी इंफॉर्मेशन को साइमल्टेनियसली और सक्सेसिवली समझने में हेल्प करती है, उसको इंटेलिजेंस बोलते हैं। ना कि English में कितना आता है उसको बोलेंगे, या मैथ में कितना आता है उसको। तो मतलब ये उस तरीके से नई इंटेलिजेंस को ले रहे हैं कि हम अलग अलग फील्ड में कैसे करेंगे, क्योंकि उस केस में कई बार लोग बोलते हैं कि हम उसको टैलेंट भी तो बोल सकते हैं, क्योंकि टैलेंट और इंटेलिजेंस में क्या सिमिलैरिटी, मतलब क्या फ़र्क है। टैलेंट मतलब आपकी स्पेसिफिक एरियाज में आप कितने अच्छे हो, वो टैलेंट है। इंटेलिजेंस मतलब आप ओवरऑल सब चीज़ें कैसे हैंडल कर लेते हो। तो अब अगर हम ऊपर वाली थ्योरीज की बात करें, स्पीयरमैन वगैरह की थ्योरी जो अभी आपने पढ़ी, वो तो टैलेंट भी हो सकता है ना एक तरीके से। अगर हम मैथमेटिकल एबिलिटी में अच्छे हैं तो हमारा मैथमेटिकल में टैलेंट है, अगर हम वर्बल में अच्छे हैं तो उसमें टैलेंट है। तो इसलिए यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि मैथमेटिकल, वर्बल वो सब मत करो, ये देखो कि टोटली कैसे हम लोग सिचुएशन को हैंडल करते हैं। तो पास थ्योरी उस बारे में बात करती है और इसकी डिटेल हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे कि ये क्या बोल रहे हैं इसमें। Thanks for watching.